जोशी मट और अचिकेश में लेंड स्लाइट के बाद मसूरी में लेंड स्लाइट की दरारे देखी गई मसूरी के लंडोर बाजार जुएन मंदिर के आगे सड़कपल लेंड स्लाइट से जुएन मंदिर और आजपास के रह रहे हैं लोगों को खत्रा पैदा हो गया मासुम विधायक और माकीजी का मसूरी विधायक और कैबिनेट मंत्री गनेश जोशी ने लंडोर में हो रहे वुसलखन का और चब मेरिक्षन कर वहां रह रहे हैं लोगों का हाल चाल जाना मांत्री गनेश जोशी ने कहा कि जब तक भू वैग्याने के इस जगह को नहीं देखते तब तक वह कैपाना मुश्किल है कि किस तरह से भू धसा हो सकता है उन्होंने कहा कि जिस तरह से मसूरी में जमीन को खोदने का काम क्या जवा रहा है इससे आने वाले समय में कोई रहा हस्ता हो सकता है उन्होंने कहा अधिकारियों को निर्देश्वित क्या गया है और जो इसके बेहतरी के लिए हो सकता है उस पर काम क्या जवाएगा मसूरी से नरेश नौटियाल के रिपोर्ट अधियों दिखने में आ रहा है अन्होचित विकास से इस प्रकार की घटनाएं हो रही है और अभी भूगज्यानिक को यहां पर बलाया है वास्तिक तो जब टेक्निकल रुपोर्ट आई था हम कह सकते हैं लेकिन जो दिर्श्य दिखाई दे रहा है अकर इसको हमने नहीं र अधियों देगारी से बाच्चित करूँगा और जो इसकी भैत्री के लिए होगा प्रालमने कहा है कि बज़े बताया इया कि नीचे कहीं पार्किंग के लिए लोग खुदाई कर रहे हैं जिसकी वज़े से भी हो सकता है तो प्रालमने ने यहां की यू को रेसिन्म से कहा है कि तुरंद जो क्रिस्ट्रिक्सन का काम उसको रोका जाए ताकि कोई बड़ी घटनाया परना